हागेज आज हम लोग बात करेंगे केजी अब चप्टरट टू जो है जिस तेजी से राप्तार से चल रही है दोस्तों बहुत काबिले तारीफ है लेकिन हमें यह नहीं बुलना चाहिए कि केजी अब चप्टरट वन जो आई थी लाइब टाइम मात्र स्रीफ 46 करोड बिजिनेस के लिए जो कि रोकी निश्टार एसको कोई जानता निता स्रीफ साउट में जानता था यहां पर कोई नहीं जानता था लेकिन उस मूवी से इन्हें बहुत सहारना मिली और बहुत तारीफे मिली बीच में करूना भी लगी लेक जिसके भी चेरे पर देखो स्रीफ केजिब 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 और आज जो है हर एक चैनल पर जो है रोकिन इस्टार ऐसी दिख रहे हैं तो दोस्तो यह बहुत बड़ी बात है और एक बात है मैं एक बात सिखा हूँ कि सबसे ज़्यादा यह है कि अगर जो भी हो अगर हमें तारीफे मिलती हैं, उचाईयां मिलती हैं, तो पुरानी यादे कभी नहीं भूलनी चाहिए, जो अपनी ये है, मतलब जैसे अपना जो है 44 करोर लाइट टाइम कलेक्शन था, उसे नहीं भूलना चाहिए कि केजियप चप्टर वन जो है कितना ये किया, आज जो है मुझे कित कि आप लोग को मालूम है केजियप चप्टर वन के सामने किंग खान की मुवी जीरो हो गई, आज तक उपर नहीं आए, अब रह गई, ये मुवी जो है चल रही है, बहु अली के धीरे-धीरे करीब में पहुच रही है, लेकिन दोस्तों सबसे बड़ी दुख की बाद है कि आज एक मुवी रिलीज हुई हालीबुड की और इसक्रीने भी कम हो गई है, तो आज जो है, आज से जो है केजियप चप्टर टू का भी कलेक्शन खोड़ा कम ही आएगा, चार, साड़े चार करोड़ा इसे ही करके आएगा, तो बहु अली अभी उसका कलेक्शन जो है 511 कर करोड है, देखते हैं कितना है, लेकिन यही मैं चाहूंगा कि अपना पूराना दिन कभी नहीं भूलना चाहिए, और केजियप चप्टर टू तो चली रहा है, नाम मिली रहा है, लेकिन कभी भी अपनी यादे, पूरानी यादे नहीं भूलनी चाहिए, अब रहे गई मैं यही चाहता हूँ यह मूवी अच्छी चले और आगे बढ़े और पहुत से तारीफे मिले और आइसे ही दो चार दो चार करोड दस करोड करती रहे और बहु अली का रिकार तोड़े और टॉप बढ़े लेकिन जैसे परभास की वावा हुई और एक बेग जो है राधे साम से नीचे आगे अब जो है कोई मूवी चलना मुझे तो आइसे ही मैं नहीं चाहता हूँ कि रोकिन इस्टार एस का भी ऐसा हो यही चाहते हैं कि अपना पूरानी यादे नहीं भूलना चाहिए आप लोगो मालूम है कि जो है कि कभी भी आपने को धमन में कोई चीज नहीं ले चमर है तो दोस्तों ए मूवी जो है कल एक और किर्टीमान हासिल करेगी चार सो दो या तिन करोड हो जाएगी फिर इसके बाद जो है 1100 मतलब 12-1300 ऐसा को धीरे धीरे बढ़ती जाएगी और यहीं चाहिएंगे कि कम से कम जैसे हम आपके कौन 25-25-30-30 हपता तक ठेटर से नहीं निकलती थी कास अगर ऐसे केजेब चप्टर 2 होती मतलब केजेब चप्टर 2 भी ऐसे 25-25 हपता चली लेकिन नहीं अब वो दिन गया अब जो है 4-5 हपते में ही फैसला हो जा रहा है जो कि केजेब चप्टर 2 ने फैसला कर दिया है कि मैं कम दिन में इतने बड़े से बड़े रिकार्ट तोड़ सकता हूँ जो कि केजेब चप्टर 2 ने कर दिखाया 400 करोड के इसमें इंटर हो गई एक हजार करोड के इसमें इंटर हो गई बस यह चाहता हूँ मैं कि बहु अलिका 511 का करोड का यह विकार्ट तोड़ सके बस दोस्तों इतना ही आटवाल एंकल चैनल को सब्सक्राब करना ना बोले नमस्कार जै